तो दोस्तों क्या आप इस festive season में एक laptop पर्चेस करने की सोच रहे हैं और आपका budget 50,000 रूपे है तो इस वीडियो में आपको 5 ऐसे laptop बताने वाल हूँ जो आपको 50,000 रूपे के अंडर मिलने वाले हैं ये laptop one of the best होने वाले है अपने price segment में और मैंने कोशिश ये किये कि ज़र से ब्रेंड को include करूँ चायब को HP हो, Dell, Lenovo, Acer, Asus सभी के laptop को मैंने इस वाले लिसमे include करने कोशिश की है क्योंकि कोई-कोई बंदों को सिर्फ brand specific laptop ही चाहिए होते हैं किसी को सिर्फ HP के लेने हैं तो किसी को सिर्फ Lenovo के ही लेने हैं सो सभी लोगों के लिए ये वाली वीडियो helpful होने वाली है और इस वीडियो से आपको आपका dream laptop मिलने वाले सो वाई इस वीडियो में अग्रेटने से पहले आप लोगों से एक छोड़े सी request है अगर आप इस चैनल पहले बार इस चैनल में को सब्सक्राइब कर लिए बैल आइकन दबादेजे ओल कर दीजे ताकि जब आप लिए नई वीडियो डाले तो आपको रोडिफिकेशन सबसे पहले मिले है और हमारे चैनल पर बहुत सारे गेव भी चलने है तो अगर आपने भी तक की में पार्टिसपेट ने कि यह डिस्क्रिप्शन में लिंक दियो है जाई और पार्टिसपेट कर लिजे सुक आइ लिफ्टिन डिजाइन होने वाले और इसकी डिस्पेट इसमें आपको 15.6 इंच की फुल एच्डी डिस्पेट इसमें आपको मिल जाती है बैकलिट यह वाला कीबोर्ड होने वाला है और इसमें आपको 11th जनेरेशन i3 प्रोसेसर मिल जाएगा 8GB की DDR4 RAM मिल जाएगी और 256GB क SSD इसवाल लैट्टोप में आपको मिल जाएगी इंटेल यूस्ट के ग्राफिक्स मिल जाते हैं और विंडो टैन होम आट अफ दी बोक्स मिल जाएगे प्रैसिंग की बात करें तो यह वाला लैट्टोप आपको मिलने वाला है 41999 उप्ली में वीडियो मागे बिटने से पह सब्सक्राइब किया है 15.6 इंच की इसमें आपको डिस्पले मिल जाती है काफी तीन यह वाला लैट्टोप होने वाला और इसमें आपको 220 निट्स की ब्रैटनेस में मिल जाती है इसमें आपको 4i3 टेंजरेशन प्रोसेटर मिल जाते हैं जहांते आपको 8GB की DDR4 RAM मिलने वाल जाती है जिसको आप इंटेल टर्बो बूस्ट टेकनोलोजी से चार्ज कर सकते हैं अगर प्रैसिंग की बात करें तो इसके लिए आपको खर्च करने होंगे 41,990 रूपीज चलिए अगला लेप्टोप की बात के लिए तो अगला लेप्टोप यहां पर हमने स्लेक किया है A आपको 8GB की RAM DDR4 मिल जाएगी 1TB की हार्ड डिस में आपको मिल जाती है और इसमें आपको इंटेग्रेटिट इंटल आइरिस एक्सी ग्राफिक्स कार्ड मिल जाएगा 48 वोर्ट आर की इसमें आपको बैटरी मिल जाएगी जिससे आपको 10 गंडे तक का पाउर बेकप मिलने प्राइसिंग की बात करें तो इसके लिए आपको खर्च करने होंगे 44,990 रूपीज चलिए अगले लेफ्टोप की बात करें तो अगला लेफ्टोप हमने सलेक्ट किया असूस की तरफ से असूस वीवाबुक 14 अगर इसकी डिस्प्ले की बात करें तो इसमें आपको 14 512GB की SSD इसमें आपको मिल जाती है, Intel USD Graphics Card मिल जाती है, 37Wh की battery मिल जाती है और इसमें आपको 2.5-inch SATA slot मिल जाती है जहाँ पे आप अपनी hard disk या फिर SSD लगा सकते हैं उससे आप अपनी storage को expand ज़रूर कर सकते हैं प्राइसिंग की बात करें तो इसका price होने वाला है 47,990 रूपीज चलिए लास्ट लेप्टोप की बात कर लेते हैं और ये वाला लेप्टोप मेरे सबसे फेवरेट भी होने वाला है क्योंकि मैं ओलेडी लिनोवो का एक laptop यूज कर दो ये वाला लेप्टोप लिनोवो की इसमें आपको 15.6 इंच की full HD display मिल जाते हैं आपको 250 nits की brightness मिल जाते हैं Dolby का audio इसमें आपको मिल जाते हैं लाइटवेट होने वाला है backlit keyboard मिल जाते है प्रैसिन की बात करें तो इसके लिए आपको खर्च करने होंगे 49,990 रूपीज यही थे पार्च लेप्टोप जो आप 50,000 रूपए के अंडर करें सकते हैं और हमने कोशिश चीए कि सारी ब्रेंड को इंक्लूड कर ले क्योंकि कुछ लोगों की brand specific demand होती है अगर आपको इ एक वीडियो बनाके जरूर देंगे अच्छी लिए तो लाइक कर दीजिए चैनल पर पहली बाए तो चैनल को सब्साइब कर लीजिए मिलते एगली वीडियो में तब तक के लिए हैश्टेग ओके बाए कर दो